Hello friends, there is a revision on chapter 1 GST in India an introduction. तो बहुत ही सिंपल चैप्टर है ये, इस पर कोई भी लॉ की वर्डिंग की ज़रूरत नहीं, केवल आपको हेडिंग भी समझ में आती है, उस पर अगर आप अपने मन से भी लिखते हैं तो चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं GST in India an introduction. तो इसके लर्निंग ऑब्जेक्ट पे अगर आप जाते हैं तो इसमें हमको क्या क्या सीखना है, देखिए कॉन्सेप्ट ऑफ टैक्स। टैक्स क्या चीज़ होती है, यहाँ पे डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स की बात नहीं चल रही, टैक्स क्या होता है और ऑब्जेक्ट क्या है, टैक्स क्यों लगाया जाता है, उसका ऑब्जेक्ट क्या है। सेकेंड पॉइंट में अगर हम देखें तो फ्रेंड्स हमको दिखता है यहाँ पर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में बात कर रहे हैं। डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, जैसे इनकम टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है, जैसे कि जीएसटी, और उन दोनों के डिफरेंस के बारे में हम बात करेंगे। देन बेसिक फीचर, दोस्तों बेसिक फीचर जो है इनडायरेक्ट टैक्स का क्या है, क्योंकि हम अल्टीमेटली इसमें जीएसटी पढ़ने वाले हैं जो कि एक इनडायरेक्ट टैक्स है, उसका बेसिक फीचर क्या है, ठीक है। उसके बाद आगे हमको देखना है concept of GST and need of GST. तो जीएसटी की नीड क्या थी, हमारे ओल्ड इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम में क्या प्रॉब्लम थी, क्या कमियां थी और उसके कारण जीएसटी लाके उसको कैसे सुधार किया, बेसिकली ये इसको हमें हमको देखना है। नाउ जीएसटी इंडिया में किस तरीके के फ्रेमवर्क के साथ आया, जैसे कि हम जानते हैं कि जीएसटी यहाँ पर जो है वो डुअल जीएसटी मॉडल आया है, तो उस के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। देन कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न, जीएसटी लाने से पहले कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या चेंजेस किए गए उसके बारे में हम बात करेंगे। इन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है करने के बाद ही हम जीएसटी ला पाए हैं, जिसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपको नीचे दिखता होगा constitution one zero first amendment act nine two thousand sixteen. तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये हो गया आपका GST in India के बारे में क्या क्या पॉइंट हमने पढ़ने वाले हैं। बैकग्राउंड यहाँ पर बहुत ही सिंपल है। बैकग्राउंड में बेसिकली ये बताया गया है कि जो इंडिया है वो एक डेवलपिंग कंट्री है और डेवलपिंग कंट्री को काफ़ी फंड की ज़रूरत पड़ती है डेवलपमेंट काम के लिए, तो इस कारण से टैक्सेस लगाए जाते हैं, ठीक है। तो जितने ज़्यादा टैक्सेस, लेवी ऑफ टैक्सेस, जो बेसिकली लास्ट लाइन देखिए, taxes are collected to fulfil the socio economic objective. तो गवर्नमेंट कोई प्रॉफिट अर्निंग के लिए काम नहीं करती, basically socio economic objective government का होता है। और इस तरीके से अगले पॉइंट पे आते हैं, व्हाट इज टैक्स। तो टैक्स क्या चीज़ है? Tax basically a pecuniary burden laid upon the individual or the property owner to support the government, a payment exacted by the legislative assembly, uh, authority. मतलब कहीं ना कहीं कानून बनाकर टैक्स लिया जाता है, ये वॉलेंट्री पेमेंट नहीं है, ठीक है। तो सिंपल वर्ड में बात करें तो in simple word tax is nothing but money that people have to pay to the government which is use to provide public services. इस तरीके से आगे चलते हैं, हम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस के बारे में बात करते हैं। तो डायरेक्ट टैक्सेस क्या है? Basically direct taxes, direct tax is a kind of charge which is imposed directly on the tax payer and paid directly to the government. तो यहाँ पर जिसके ऊपर टैक्स चार्ज किया जाता है उसी से टैक्स वसूला, वसूल किया जाता है, वो उसका बर्डन किसी और के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकता।
इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कैन नॉट बी शिफ्टेड, और इसका एग्जाम्पल सबसे अच्छा है इनकम टैक्स। उसके बाद इनडायरेक्ट टैक्स की बात करते हैं तो इनडायरेक्ट टैक्स में सबसे क्वालिटेड बात यह है, सब यूनिक बात यह है कि इसमें जो टैक्स पेयर होता है वो एक माध्यम होता है, कंड्यूट होता है, ठीक है। वो केवल टैक्स वसूल कर कर गवर्नमेंट को देता है, उसके पॉकेट से कुछ नहीं निकलता। टैक्सेस जो है अल्टीमेटली किसके पॉकेट से निकलता है, कंज्यूमर से, और इससे जो है प्राइजेस में चार्ज करके लिया जाता है। तो बेसिकली लास्ट वर्ड क्या लिखा हुआ है, shifted by the tax payer to the someone else, और समवन एल्स धीरे धीरे करके कहाँ पहुँच जाते हैं, कंज्यूमर के पास। उसके बाद यहाँ पर लास्ट सेकेंड पैराग्राफ में लिखा भी है, it is incidence is borne, its incidence is borne by the consumer to the consumer who ultimate consume it. तो उसके ऊपर ये बर्डन प्रूफ हो जाता है, मैन्युफैक्चरर से होलसेलर के पास, होलसेलर से रिटेलर के पास, रिटेलर के पास, ऐसा चेन के थ्रू क्रिएट होता है। अल्टीमेटली अगर हम आगे जाएँ तो देखें ये एक रिग्रेसिव नेचर का होता है टैक्स। तो इनडायरेक्ट टैक्स रिग्रेसिव नेचर इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर एबिलिटी टू पे का ध्यान नहीं दिया जाता। यहाँ पर एक प्रोडक्ट रिच पर्सन परचेस करे चाहे पुअर पर्सन परचेस करे, दोनों से टैक्स एक ही जैसा लिया जाता है। जबकि डायरेक्ट टैक्स जो है एबिलिटी टू पे का ध्यान रखता है, जिसकी इनकम जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा उसको टैक्स देना पड़ेगा और परसेंटेज भी बढ़ जाता है। लास्ट पैराग्राफ में अगर हम आते हैं, however indirect tax in India is witness a paradigm shift. ये जो डेट है that is a very important date, एक जुलाई 2017, 1 जुलाई 2017। इस डेट से इनडायरेक्ट टैक्स का पूरा स्वरूप या पूरा प्रारूप ही बदल गया बाय इंट्रोडक्शन ऑफ GST, ठीक है। <clears throat> उसके बाद कस्टम ड्यूटी भी इनडायरेक्ट टैक्स में आती है, बट ये हम फाइनल लेवल पे देखेंगे। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में अगर दो मेन पॉइंट की हम बात करें तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है। बेसिकली इसमें डायरेक्ट टैक्स में जो इंसिडेंस है, टैक्स का जो प्रभाव है वो टैक्स पेयर के ऊपर ही पड़ता है और ये एक प्रोग्रेसिव नेचर का टैक्स होता है। मतलब यहाँ पर जितनी ज़्यादा आपकी इनकम रहेगी, आपकी एबिलिटी टू पे रहेगी, टैक्स उतना ज़्यादा लिया जाएगा। जबकि इनडायरेक्ट टैक्स में अल्टीमेट कंज्यूमर के ऊपर बर्डन आता है, भले टैक्स पेयर जो है सप्लायर होता है, ठीक है, चार्ज उनके ऊपर होता है और एक रिग्रेसिव नेचर का होता है। तो यहाँ पर शिफ्ट के बारे में लिखा हुआ है डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स। उसके बाद दोस्तों हम आगे जाते हैं feature of indirect tax. Indirect tax की अगर हम फीचर्स की बात करें तो इनडायरेक्ट टैक्स का फीचर क्या है, ये एक important source of revenue government के लिए। क्यों भाई? क्योंकि मोर देन 50% टैक्स रेवेन्यू जो है इनडायरेक्ट टैक्स से आती है, तो नेचुरली इंपॉर्टेंट हो गया। Tax on commodities and services, तो नेचुरली इसमें जो गुड्स को और स-, जो, अ, गुड्स को और सर्विसेज को जो हम सेल करते हैं, सप्लाई करते हैं, उसके ऊपर टैक्स लगता है, तो कमोडिटी और सर्विसेज पे टैक्स है। जबकि इनकम टैक्स जो है उसको सेल करने से जो आप प्रॉफिट अर्न करते हैं उसके ऊपर टैक्स लगता है। पॉइंट नंबर 3 जो है शिफ्टिंग ऑफ बर्डन। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि बर्डन जो है सप्लायर जो होता है वो बर्डन जो है आगे शिफ्ट कर देता है, तो GST paid by the supplier of the goods that is recovered from the buyer, और इस तरीके से एक चेन क्रिएट होती है। फिर पॉइंट नंबर 4 लिखा है no perception of direct pinch. तो इसमें जिससे टैक्स अल्टीमेटली वसूल किया जा रहा है उसको पता नहीं लगता कि वो टैक्स पे कर रहा है। फॉर एग्जांपल कंज्यूमर जब कोई गुड्स खरीद के लाता है तो उसमें जीएसटी जुड़ा हुआ रहता है, बट वो सोचता है कि मैंने गुड्स की प्राइस पे की है, तो उसको डायरेक्ट पिंच नहीं होता, तकलीफ नहीं होती। ना इन्फ्लेशनरी क्यों होता है इनडायरेक्ट टैक्स? क्योंकि अल्टीमेटली कंज्यूमर के प्राइस में जुड़ जाता है और इससे प्राइजेस बढ़ते हैं। जितना इनडायरेक्ट टैक्स आप बढ़ाएंगे, जीएसटी का रेट जितना बढ़ाएंगे, उतना ज़्यादा चीज़ों के रेट्स बढ़ जाएंगे और कॉमन रेट्स बढ़ने को ही हम क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन। और एक चीज़ का रेट बढ़ता है तो उसका इफेक्ट दूसरे में भी पड़ता है, इसको प्राइस स्पाइरल भी बोलते हैं अपन। फिर wide tax base, wide tax base का मतलब होता है कि इनडायरेक्ट टैक्स का जो टैक्स बेस है, टैक्स देने वाले लोग हैं वो डायरेक्ट टैक्स की तुलना में ज़्यादा रहते हैं। डायरेक्ट टैक्स में टैक्स का बेस बहुत कम रहता है। फॉर एग्जांपल इनकम टैक्स जो है लेस देन थ्री परसेंट लोग ही इनकम टैक्स पे करते हैं, जबकि इनडायरेक्ट टैक्स ज़्यादा लोग पे करते हैं। उसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो प्रमोट सोशल वेलफेयर। अब ये सिन गुड्स के माध्यम से सोशल वेलफेयर कैसे प्रमोट करता है? जितने भी ख़राब चीज़ें होती हैं, टबैको, लेकर वगैरह होते हैं, उसमें इनडायरेक्ट टैक्स का जो रेट्स ज़्यादा रहता है, जीएसटी का रेट ज़्यादा रहता है, तो उसकी उसकी प्राइजेस बढ़ जाती है और प्राइजेस बढ़ने से लोग उसको नेचुरली इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट के हिसाब से उसकी डिमांड कम करते हैं। Now it is an regressive nature, मतलब अगर एक पता लगा टूथब्रश एक रिच पर्सन परचेज करता है, टूथब्रश पुअर पर्सन परचेज करता है, तो दोनों को जो जीएसटी है, जो इनडायरेक्ट टैक्स है, वो सेम देना पड़ रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं रिग्रेसिव इन नेचर। फ्रेंड्स उसके बाद अगले कॉन्सेप्ट में चलते हैं, genesis of GST in India. अब जीएसटी इसका मतलब होता है कि अल्टीमेटली जीएसटी जो लाया उसका पूरा स्टार्ट कहाँ से हुआ, किस तरीके से इसको हम किस किस ईयर में क्या क्या डेवलपमेंट हो उसके बारे में लिखा हुआ है। तो इसके लिए एक फ्रेमवर्क यहाँ पर दिया हुआ है, सीधा सीधा उस पर हम चल रहे हैं, बाकी डिटेल आप देखिएगा। ये देखिए नेक्स्ट पेज में अगर हम फ्रेमवर्क में चले तो एक एक यहाँ पर कॉन्सेप्ट लिखा हुआ है। 2000, 2006 में क्या हुआ, फिर इस तरीके से क्या हुआ, तो एक एक करके आराम से पढ़ते हैं इसको। देखिए ईयर 2000, इन द ईयर 2000, ये वाला पॉइंट मैं पढ़ रहा हूँ। In the year 2000 the then prime minister introduce the concept of GST and set up a committee to design a GST model for the country. जब इसको पढ़ते हैं तो आपको बिल्कुल तुरंत याद आना चाहिए कमेटी कौन सी थी, ठीक है। तो सबसे पहले कमेटी तय की गई 2000 में। 2006 सिक्स में क्या हुआ, In the 2006 announcement by the Union Finance Minister during the budget 6-7 that GST would introduce from 1st April 2010. Announce कर दिया कि 1 अप्रैल 2010 से बजट में कि हम जीएसटी ला रहे हैं, बट थोड़ा उस समय आ नहीं पाया, बाद में आया। 2014 में क्या हुआ, the constitution 122nd amendment bill was introduce in Lok Sabha. तो यहाँ पर 122nd बिल लाया गया, एक्ट नहीं बनाई अभी, बिल लाया गया, ठीक है। उसके बाद अगस्त 2016 बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर रहा तो the constitution one zero first amendment act was enacted. तो वो जो बिल लाया गया तो एक्ट बन गया और उसका जो नंबर कोडिंग हुई वहाँ पर वन जीरो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट। और सही मायने में इसी को डिटेल में आपको पढ़ना है। फिर अगस्त दो हज़ार, अगस्त 2016 के बाद से सितंबर 2016 में हम बात करें तो फर्स्ट जीएसटी काउंसिल मीटिंग, सबसे पहली बार जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई और जीएसटी काउंसिल के बारे में भी आगे हमको डिटेल देखना है। तो मार्च 17 में GST council recommend CGST, SGST, IGST, UTGST and compensation cess bill, क्योंकि इसके एक्ट बनाना है तो एक्ट बनाने के लिए सबसे पहले बिल बनाया जाएगा, इन सबके बिल बनाए गए और फिर अप्रैल 2017 में इनके पूरे एक्ट पास कर दिए गए। और अगर हम आगे चलते हैं तो फिर मई 2017 में जीएसटी काउंसिल ने फिर इन सब के बारे में रूल्स बनाने को रिकमेंड कर दिया, क्योंकि हम जानते हैं जीएसटी में होता क्या है कि जितनी भी चीज़ें हैं वो काउंसिल के रिकमेंडेशन पर गवर्नमेंट करती है और काउंसिल में स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट का मिक्स जो है वो कमेटी मेंबर्स होते हैं, उसको भी हम डिटेल में देखेंगे। फिर थर्टी जून 2017 ऑल स्टेट, इसमें जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे स्टेट ने एसजीएसटी एक्ट अपने अपने स्टेट में जहाँ पे लेजिस्लेचर होता है वहाँ पर एसजीएसटी एक्ट पास कर दिया गया और फर्स्ट जुलाई 2017 को जीएसटी लॉन्च हो गया। तो ये फर्स्ट जुलाई 2017 एक प्रकार से एक पूरा का पूरा मूवमेंट है। तो ऐसा क्रोनोलॉजिकल लिस्ट से याद कीजिए। और 8 जुलाई को जम्मू कश्मीर ने भी इसको अडॉप्ट कर लिया और इसके बाद से फिर जीएसटी कंटिन्यू चालू है। तो फ्रेंड्स ये एक फ्रेमवर्क पढ़ने के बाद फिर आप डिटेल थ्योरी देखिए तो इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। उसके बाद कुछ पॉइंट यहाँ पर नीचे दिए हुए हैं, देखिए आप इसमें देखिए जीएसटी जो है बेसिकली इनडायरेक्ट टैक्स रिफॉर्म यहाँ कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट इनडायरेक्ट टैक्स रिफॉर्म है, which attempts to create a common national market. ठीक है, अब स्टेट बाउंड्रीज हट गई है यहाँ पर। जीएसटी है subsumed multiple indirect taxes like excise duty, service tax, VAT, GST. इसका एक अलग क्वेश्चन बनता है कि कौन-कौन से इनडायरेक्ट टैक्स को जीएसटी में सबज्यूम्ड किया गया। उसके बाद अगले पैराग्राफ में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर देखिए VAT and GST often used as interchangeability. तो कहीं ना कहीं जीएसटी में वैट का कॉन्सेप्ट है, वैट एक कॉन्सेप्ट है जिसमें वैल्यू एडिशन पे टैक्स लग रहा है। गुड्स एंड सर्विसेज, ये जो जीएसटी है सबसे पहली बार फ्रांस में आया था, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं तो प्रेजेंटली मोर देन 160 कंट्रीज जो है उसमें ये पॉइंट, ये जीएसटी चल रहा है। उसके बाद पॉइंट नंबर 5 में आ जाते हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ जीएसटी। तो जीएसटी के कॉन्सेप्ट की बात करें, जीएसटी क्या चीज़ है, तो इसके कॉन्सेप्ट की बात करें तो जीएसटी एक वैल्यू एडेड टैक्स है, क्योंकि इसमें आउटपुट जीएसटी में इनपुट जीएसटी माइनस कर दिया जाता है, तो इसका मतलब हुआ कि ये एक वैल्यू एडिशन टैक्स है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं 100 रुपये का कोई गुड्स खरीदता हूँ और 125 रुपये में सेल करता हूँ तो फाइनली टैक्स जो है, एक्स्ट्रा टैक्स जो है 25 रुपीज़ पर ही आएगा। कैसे आएगा? 125 पे आउटपुट जीएसटी कैलकुलेट होगा और 100 पे जो इनपुट जीएसटी आपने पे कर दिया है वो माइनस होगा, तो अल्टीमेटली ये वैल्यू एडिशन पर टैक्स है। और वैल्यू एडिशन टैक्स देने के लिए यहाँ पर कई सारे और इसके फीचर्स है, continuous chain of, continuous chain of tax credit. तो टैक्स क्रेडिट की कंटिन्यूस चेन है, इनपुट का टैक्स आउटपुट पे एडजस्ट हो जाता है, ठीक है।
उसके बाद burden borne by final consumer we know very well, और कास्केडिंग इफेक्ट मतलब टैक्स के ऊपर टैक्स फिर या कंपाउंडिंग ऑफ टैक्सेस इस कारण से नहीं आता। ये जीएसटी का एक कॉमन पॉइंट दिया हुआ है। Need for GST in India, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं मानूंगा दोस्तों, क्योंकि ultimately need for GST in India की बात करें तो हमको दोनों बातें करनी है कि ओल्ड सिस्टम में क्या प्रॉब्लम्स थी और जीएसटी उन प्रॉब्लम्स को कैसे दूर किया। तो ये दो चीज़ों यहाँ पर हमको मिलेगी। तो देखिए डेफिशिएंसी इन, क्या लिखा है, deficiency in the existing value taxation system has lead to GST a, a cure for ills. Ills मतलब जो प्रॉब्लम्स थी, ills for existing indirect tax regime. तो देखिए deficiency in value added tax system, जो पुराना सेक्शन थी उसमें क्या प्रॉब्लम्स थी, इस पर हम बात करें तो देखिए इसमें दो चीज़ें हमको दिखती है, एक तो सेनवेट वर्ड दिखता है और एक स्टेट वेट दिखता है। तो पहले जो इनडायरेक्ट टैक्स था वो सेंट्रल गवर्नमेंट का अलग और स्टेट गवर्नमेंट का अलग था। स्टेट गवर्नमेंट के कॉन्सेप्ट को स्टेट वैट बोलते थे और सेंट्रल गवर्नमेंट को सेनवेट बोलते थे, बट आपस में इनकी क्रॉस सैंक्शनेबिलिटी अलाउ नहीं थी, इस कारण से कास्केडिंग इफेक्ट होता था। ठीक है, इसलिए पॉइंट नंबर वन में क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, डबल टैक्सेशन। तो डबल टैक्सेशन इसी कारण होता था क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का कोई एडजस्टमेंट नहीं होता। फॉर एग्जांपल स्टेट वैट और सर्विस टैक्स का कोई भी एडजस्टमेंट नहीं होता था। उसके बाद अगले पॉइंट पे यहाँ लिखा हुआ है सेनवेट। तो सेनवेट बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट का वैट सिस्टम था, did not include chain of value addition in the distributive trade below stage of production. Similarly in the state level VAT, CENVAT, uh, uh, load on the goods was not removed. तो सेनवेट जो उसमें जुड़ा रहता उसको हटाया नहीं जाता था। इसका बहुत सीधा सीधा बात करें, अगर मैं किसी मैन्युफैक्चरर से गुड्स खरीदूंगा और उसकी ट्रेडिंग करूंगा, सेल करूंगा, तो मैन्युफैक्चरर ने मेरे ऊपर पहले लगाता था वो एक्साइज ड्यूटी, तो उसकी मेरे को क्रेडिट नहीं मिलती थी, वो सेनवेट के अंतर्गत आता था और मेरा आउटपुट टैक्स स्टेट वैट के अंतर्गत आता था। ठीक है, तो इसके कारण कास्केडिंग इफेक्ट क्रिएट होता था। और इसके तरीके इस फिर हम आगे चलें, और वैट जो पुराना वाला सिस्टम था वैट, वो कई सारे वो कई सारे, अ, इनडायरेक्ट टैक्स को सबज्यूम नहीं किया था, बहुत सारे अलग-अलग टैक्स भी एक साथ चलते थे इंडिया में। उसके बाद सीएसटी यहाँ पर लास्ट पॉइंट पे आ जाते हैं। सीएसटी एक नॉन वेटेबल है। इसको अगर सिंपल तरीके से बताऊं कि अगर आप दूसरे स्टेट से कुछ गुड्स खरीद के लाते पहले वाले सिस्टम में, तो आपके ऊपर इनपुट पे सीएसटी चार्ज होता, और अपने स्टेट में अगर आप उसको बेचते या दूसरे स्टेट में भी बेचते तो आउटपुट पे आपके ऊपर स्टेट वैट लगता। तो स्टेट वैट पे इनपुट सीएसटी एडजस्ट नहीं होता था, मतलब सीएसटी एक नॉन वेटेबल था, उसके कारण भी कास्केडिंग इफेक्ट क्रिएट होता था। अब अगले कॉन्सेप्ट में आप आइए, GST a cure for ills of existing indirect tax regime. तो कुल मिलाकर जीएसटी ने क्या किया, जीएसटी ने पुराने, अ, सर्विस टैक्स को भी सबज्यूम कर लिया, एक्साइज ड्यूटी को सबज्यूम कर लिया, पूरे इनडायरेक्ट टैक्स को सबज्यूम करके free flow of input credit available करा दी। इस कारण से कास्केडिंग इफेक्ट मेन जीएसटी आने से जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट का जो, अ, डबल टैक्सेशन उनके कारण होता था वो बंद हो गया। तो देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, फर्स्ट पॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव टैक्स सिस्टम।
बिल्कुल सही बात है। कॉम्प्रिहेंसिव टैक्स स्ट्रक्चर मतलब उसमें सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के दोनों के टैक्सेस को, मेनली टैक्स को जोड़ दिया गया, ठीक है। तो इसके कारण क्या हुआ, continuous chain of set off. तो यहाँ पर पूरी continuous chain of set off मिल रहा है, तो डबल टैक्सेशन नहीं हो रहा है कंज्यूमर लेवल तक। फिर अगले पॉइंट पे जाएंगे तो मेजर इनडायरेक्ट टैक्स को इसने सबज्यूम्ड कर लिया, ठीक है। और यहाँ पर जो टैक्सेबल इवेंट इन्होंने क्या बना दिया, सप्लाई। पहले टैक्सेबल इवेंट भी अलग-अलग हुआ करती थी, एक्साइज ड्यूटी के लिए मैन्युफैक्चरिंग थी, वैट वगैरह के लिए सेल थी, सर्विस टैक्स के लिए प्रोविजन ऑफ सर्विस था, तो सबको उन्होंने कॉमन वर्ड डाल दिया taxable event. Now friends next concept में चलते हैं, framework of GST as introduce in India. तो अगर मैं जीएसटी के फ्रेमवर्क की बात करूं तो ये, ये बेसिकली पॉइंट नंबर सेवन जो है पूरे जीएसटी का एक कॉमन डिस्कशन इसमें हमको मिल जाएगा, काफ़ी सारी चीज़ें हमको एक ब्रीफ में पता लग जाएगी। तो सबसे पहला है डुअल जीएसटी। बिल्कुल सही बात है, इंडिया में सिंगल जीएसटी नहीं आया, इंडिया में डुअल जीएसटी है और इसका सिंपल रीज़न है फेडरल स्ट्रक्चर। तो क्योंकि इंडिया एक फेडरल स्ट्रक्चर है, फेडरल स्ट्रक्चर मतलब स्टेट गवर्नमेंट के अधिकार अलग हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के अधिकार अलग हैं, इस कारण से यहाँ पर डुअल जीएसटी मतलब कुल मिलाकर सीधी शब्दों में बात करूँ, GST central government state government मिलकर वसूल करती है। इसलिए तो आपने देखते हैं कि सीजीएसटी एसजीएसटी वसूल होता है और इंटर स्टेट सप्लाई में आईजीएसटी वसूल होता है सेंट्रल गवर्नमेंट, लेकिन उस आईजीएसटी का एक हिस्सा निकालकर स्टेट गवर्नमेंट को पास ऑन किया जाता है। वैसे भी फेडरल स्ट्रक्चर के कारण डुअल जीएसटी मॉडल लाया गया यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए simultaneous levy GST on taxable supply of goods और सर्विसेज और बोथ, दोनों पे टैक्स लग रहा है। और सेंटर जो है also has power to tax intra state sale and state also has power to tax on services, तो सबके पास ये फुल पावर आ गया। उसके बाद अगला अगर हम क्या पढ़ रहे हैं यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पढ़ रहे हैं जीएसटी बेसिकली जो है उसका नेचर क्या है, जीएसटी का पूरा एक चैप्टर फ्रेमवर्क पढ़ रहे हैं। सेकेंड पॉइंट में हमको लिख रहा है यहाँ पर सीजीएसटी, एसजीएसटी, यूटीजीएसटी, आईजीएसटी, ठीक है। अब देखिए सीजीएसटी हर एक ट्रांजैक्शन में इंट्रा स्टेट जब सप्लाई होगी तो उसमें सीजीएसटी और एसजीएसटी वसूल की जाएगी, और अगर वो state union territory without legislation तो एसजीएसटी की जगह यूटीजीएसटी हो जाएगा, और अगर इंटर स्टेट सप्लाई होता है तो वहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट वसूल करेगी आईजीएसटी। तो यहाँ पर एक ओवरऑल फ्रेमवर्क दिया हुआ है इंट्रा स्टेट सप्लाई और इंटर स्टेट सप्लाई, ठीक है। उसके बाद ये देखिए इंटर स्टेट सप्लाई और इंट्रा स्टेट सप्लाई का यहाँ पर फंडामेंटल दिया हुआ है। नाउ पॉइंट नंबर थ्री में अगर हम आते हैं तो लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क, तो लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क के लिए फंडा सीधा है कि सीजीएसटी एक्ट एक बनाया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, यूटीजीएसटी एक्ट एक बनाया गया, आईजीएसटी एक्ट एक बनाया गया है, लेकिन हर स्टेट जहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली है।
ठीक है, वो हर अपने स्टेट ने अपने अपने स्टेट में S G S T act बनाया है, मतलब S G S T multiple है। ये देखिए multiple S G S T legislation या एक्ट। और टैक्सेबल इवेंट हम जानते हैं यहाँ पर सप्लाई है। तो हर स्टेट, लेकिन जो स्टेट ने S G S T act हर स्टेट ने अलग अलग बनाया है, तो वो हर स्टेट का जो फ्रेमवर्क है, उनके एक्ट का जो तरीका है वो एक जैसा है, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं है। उसका जो वाइट पेपर बनाया गया था, जो प्रारूप बनाया गया था, फॉर्मेट बनाया था, वो एक जैसा बनाया गया था। उसके बाद क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स और सर्विस की बात करें तो जो गुड्स के क्लासिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती है जीएसटी में कि भाई कौन सा गुड्स किस कोड नंबर पे आता है, उसके लिए एचएसएन यूज़ किया जाता है, हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर, ठीक है। ये बेसिकली यहाँ इसको कहाँ से अडॉप्ट किया गया, first schedule of custom tariff act 1975 से ही अडॉप्ट किया गया है। और सर्विसेज की क्लासिफिकेशन के लिए न्यू स्कीम बनाई गई है ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ सर्विसेज। उसके बाद पॉइंट नंबर फाइव में देखिए यहाँ पर कंपोजिशन स्कीम के बारे में बहुत ही ब्रीफ डिस्कशन है। तो बेसिकली ये स्मॉल जो सप्लायर होते हैं, स्मॉल बिजनेस होते हैं, उनके लिए लाया गया है, क्योंकि उन लोग बहुत सारे फॉर्मेलिटी, स्टेटूटरी डॉक्यूमेंट्स वगैरह फुलफिल नहीं कर पाते। तो उनको ये बोला गया कि अगर आप एक निश्चित लिमिट के निश्चित लिमिट तक अगर आपका पिछले साल टर्नओवर है तो आप ये कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट कर सकते हैं, फिर आपको ज़्यादा स्टेटूटरी फॉर्मेलिटी पूरी नहीं करनी पड़ेगी। और आपका जो टैक्स का रेट है, जीएसटी का रेट है, वो भी बहुत ही कम कर देंगे हम, उसमें वन परसेंट टू परसेंट ऐसा हाफ परसेंट बहुत ही कम रेट दिया हुआ है। और बस प्रॉब्लम ये कि यही है कि इनको इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेलेबल नहीं होगी और वो किसी और को इनपुट टैक्स क्रेडिट या आईटीसी जिसको हम बोलते हैं पास ऑन नहीं कर सकते। इसलिए कंपोजिशन स्कीम वाले जो सप्लायर होते हैं ये टैक्स इनवाइस इशू नहीं करते, ये बिल ऑफ सप्लाई इशू करते हैं, ठीक है। इसको और डिटेल में हम चैप्टर्स में देखेंगे। रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो एवरी सप्लायर जिसका गुड्स और services is required to obtain registration in the state. अब ये देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, स्टेट में रजिस्ट्रेशन कराना है इनको, from where he makes the taxable supply. तो जैसे मान लो मैं मान लो महाराष्ट्र से सप्लाई करता हूँ तो महाराष्ट्र में मेरे को रजिस्ट्रेशन कराना है, दिल्ली नहीं जाना रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। इफ़ his aggregate turnover, तो एक टेक्निकल टर्म आगे पढ़ेंगे हम, aggregate turnover exceed the threshold limit जो कि दस लाख है, बीस लाख है। स्पेशल अगर कुछ खास स्टेट में आ, केवल गुड सप्लाई कर रहे हैं तो चालीस लाख भी दिया हुआ है। तो ये यहाँ पर ये फ्रेमवर्क दिया हुआ है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये हमको याद रहना चाहिए। दस लाख की लिमिट, ये चार स्टेट दिख रही है आपको। अब यहाँ पर देखिए मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा में जो थ्रेशोल्ड लिमिट बनाई गई वो टेन लाख रुपीज़ के लिए बनाई गई, चाहे आप सर्विस सप्लाई करें चाहे गुड सप्लाई करें। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम, उत्तराखंड, पौंडीचेरी और तेलंगाना में जो लिमिट बनाई गई वो चाहे आप गुड्स सप्लाई करें चाहे सर्विस सप्लाई करें, ट्वेंटी लाख की थ्रेशोल्ड लिमिट बनाई गई है। और इसके अलावा जितने भी स्टेट बच गए हैं उस पर नॉर्मल लिमिट तो ट्वेंटी लाख है, लेकिन अगर एक्सक्लूसिवली कोई सप्लाई ऑफ गुड्स कर रहा है तो उस केस में फिर चालीस लाख रुपए की थ्रेशोल्ड लिमिट है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि इस लिमिट से ऊपर अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर गया तो आपको फिर रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगले कॉन्सेप्ट में चलते हैं, यहाँ पर दिया हुआ एग्जेम्पशन। तो देखिए एग्जेम्पशन जो है basically apart from the providing relief to the small scale business, उनको तो रिलीफ दी गई है, बट कई सारे सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज को जो कि इंपॉर्टेंट है पब्लिक के लिए, जनरल पब्लिक के लिए, उसको एग्जेम्प्ट भी किया गया एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन के through. The law also contain the provision for granting exemption, इसके लिए सेक्शन इलेवन एग्जेम्पशन का सेक्शन है और उसके अंतर्गत नोटिफिकेशन जारी करके इसको एग्जेम्प्ट किया गया। तो ये भी हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। हालांकि हमारे कोर्स में गुड्स का डिटेलिंग नहीं है, हमारे सर्विसेज की डिटेलिंग है, कौन-कौन से सर्विसेज एग्जेम्प्ट है। उसका नेक्स्ट है सीमलेस फ्लो ऑफ क्रेडिट। ये बहुत ही कॉमन पॉइंट है। यहाँ पर सीमलेस फ्लो ऑफ क्रेडिट का मतलब होता है जब भी आप सप्लाई करेंगे तो वहाँ पर एक वेट चेन क्रिएट होगी और इनपुट की क्रेडिट आपको आउटपुट पे मिलेगी, इस कारण से कास्केडिंग इफेक्ट नहीं आता। थोड़ा पढ़ के देखते हैं। GST is a destination based consumption tax. इसका क्या मतलब होता है destination based consumption tax? Simple मतलब आप समझ लीजिए कि अल्टीमेटली जिस स्टेट में गुड्स फाइनली कंज्यूम होगा वही स्टेट जीएसटी से पैसे अर्न कर पाएगा या टैक्स कलेक्ट कर पाएगा। डेस्टिनेशन बेस्ड कंजम्पशन टैक्स है ये, ठीक है। और revenue of the SGST ordinarily accrue to the consuming state. तो यहाँ पर ये वर्ड भी हम पढ़ सकते हैं, कंज्यूमिंग स्टेट के पास रेवेन्यू रहेगी, एक्सपोर्टिंग स्टेट के पास कोई रेवेन्यू नहीं रहने वाली, ठीक है। इसलिए इसको कंजम्पशन बेस्ड टैक्स बोलते हैं। Against the IGST payable on the inter supply हम जानते हैं। The buyer in the importing state, the buyer in the importing state is allowed to avail the credit of IGST paid on interstate purchase made by him. पहले क्या होता था, जो इंपोर्टिंग स्टेट होता था उसके बायर को सीएसटी लग के आता था, उसकी वो नॉन वेटेबल था। लेकिन अब अगर मैं दूसरे स्टेट से लेके आऊँगा, इंपोर्टिंग स्टेट कहलाऊंगा मैं, तो मेरे ऊपर आईजीएसटी लग के आएगा जिसकी क्रेडिट मेरे को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये नॉन वेटेबल सीएसटी से बढ़िया हो गया काम, ठीक है। उसके बाद हम आगे चलते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट में देखिए, the revenue, revenue of inter state sale does not accrue to the exporting state. बिल्कुल सही बात है, एक्सपोर्टिंग स्टेट को रेवेन्यू कुछ भी कलेक्ट नहीं होगा, बताया मैंने आपको। अगले पॉइंट पे central transfer to the importing state, यहाँ पर जो सेंट्रल है वो ट्रांसफर करता है इंपोर्टिंग स्टेट को, ठीक है।
The seamless flow of credit, last point, seamless flow of credit under GST in case of intra-state and interstate supply can be better understood with the help of following situation illustration. ध्यान रखना दोस्तों, अभी रिवीजन क्लास में तो मैं ये आपको क्लियर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखना कि ये इलिस्ट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट। इंट्रा स्टेट सप्लाई थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ कर दूँ तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सप्लाई हो रही है, ए बी को सप्लाई कर रहा है 900 C G S T S G S T, क्योंकि intra state supply C G S T S G S T लगेगा। अब ये जो, ये जो दोनों है, ये ए के लिए आउटपुट GST हो गया, लेकिन बी के लिए इनपुट GST हो गया, जिसकी उसको क्रेडिट मिलेगी, ठीक है। ये देखिए फर्स्ट स्टेट सप्लायर, फिर बी सी को सेल करेगा, तो बी जब सी को सेल करेगा तो वो इंटर स्टेट सप्लाई कर रहा है, अगर तो बी सी को अगर इंटर स्टेट सप्लाई कर रहा है तो C G S T S G यहाँ इंटर स्टेट कर रहा है, सेम लग रहा है। अब ये देखिए बी के लिए ये हो गया आउटपुट टैक्स, और जो उधर से टैक्स लग के आया था ये नौ सौ नौ सौ, ये इनपुट टैक्स, तो बैलेंस जो डिफरेंस है वो गवर्नमेंट को जमा करेगा। ये देखिए सी जी एस टी में 1080 और माइनस नाइन हंड्रेड, तो वन एटी रुपीज़ वो GST payable to the central government. और ये किसके थ्रू पेमेंट होगा? थ्रू इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर। और ये किसके थ्रू पेमेंट हो रहा है? 900 जो एडजस्ट हो रहा है इसको क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के थ्रू। और ये जो सेकेंड इलिस्ट्रेशन, उसके बाद यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट के रेवेन्यू वाइज भी बताया, मैं इसको भी थोड़ा सा ब्रीफ कर दूँ आपको। तो यहाँ पर नाइन हंड्रेड रुपीज़ जो है रेवेन्यू सेंट्रल गवर्नमेंट, सबसे पहले nine hundred rupees central government के पास जब ए से बी को सप्लाई हुआ ये आया, ठीक है, और नाइन हंड्रेड रुपीज़ स्टेट गवर्नमेंट के पास आया। लेकिन जब बी सी को सप्लाई किया तो नेट अमाउंट पे किया वन एटी, तो टोटल गवर्नमेंट के पास ये कलेक्शन हुआ। मतलब गवर्नमेंट का जो कलेक्शन होता है वो कुछ नहीं होता, लास्ट सप्लाई में जो टैक्स आउटपुट टैक्स रहता है वही कलेक्ट होता है। फिर ये डेफिनेशन को बिल्कुल अच्छे से देखिएगा आप लोग, इंटर स्टेट सप्लाई इसमें इन्वॉल्व है, और यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को शिफ्ट करती है और स्टेट सेंट्रल से जो पैसे का लेन देन करता है उसके बारे में भी समझाया गया है। दोनों इंपॉर्टेंट, अ, हमारे, अ, एग्जाम्पल्स हैं। फ्रेंड्स इस एग्जाम्पल के बाद फिर हम आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, नाइन नंबर पॉइंट है जीएसटी कॉमन पोर्टल। अब देखिए जीएसटी जब लाया गया ना तो इनका सीधा उद्देश्य था इसको बहुत ही ऑटोमेशन तरीके से लाया जाए ताकि मैनुअल चीज़ों को हटा दिया जाए। तो बस इन लोग सक्सेस हैं इस पॉइंट पर। तो इन्होंने क्या किया, एक जीएसटी कॉमन पोर्टल बना दिया जिसमें हर स्टेक होल्डर, चाहे टैक्स पेयर हो, चाहे एडवोकेट्स हो, चाहे गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, सभी उस कॉमन पोर्टल से डाटा बैंक से ही काम कर सकती है ऑनलाइन बेसिस पर। Before GST, is the central and state indirect tax administration worked under the different laws, regulation, procedure and formats, that is IT infrastructure and the system were also independent. तो सबका आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर या सॉफ्टवेयर बोल लीजिए अलग-अलग था। तो इसको लाने के बाद सब एक इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने ले आया।
उसके बाद अगले पॉइंट पे आइए, यहाँ क्या लिखा हुआ है, beside GST being a destination based tax, हम जानते हैं the inter state trade of GST, IGST need a robust settlement mechanism. Robust मतलब क्या हुआ, automatic robust settlement mechanism amongst the state and central. तो आपस में इनको कोई ना कोई ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर सिस्टम लाना ही था, ठीक है, जो कि क्लियरिंग हाउसेस की तरह काम कर सके। तो इस कारण से रिसेंटली उन्होंने क्या किया, GST electronic portal W W W G S T G O V dot in बनाया और ये अपने आप में G S T I G S T N बोलते हैं इसको, एक प्रकार से एक सेपरेट कंपनी बना दिया इन्होंने, जो कंपनीज एक्ट के सेक्शन 8 के अंतर्गत रजिस्टर्ड है। उसके बाद अगले पॉइंट पर अगर हम चलें तो यहाँ पर GST portal is accessible over the internet by tax payer and their C S, tax advocate, सबके द्वारा एक्सेसिबल है, जिसके जितनी स्टेक होल्डर को नीड्स है उतना एक्सेस कर सकते हैं इसमें जीएसटी रिलेटेड सर्विसेज। उसके बाद जीएसटी कॉमन पोर्टल के बारे में क्या लिखा हुआ है इसमें देखिए, the common GST system provide the linkage to all state. ये एक प्रकार से कुल मिलाकर इकोसिस्टम बना रहा है जिसमें कि कौन-कौन आ रहे हैं, देखिए अथॉरिटीज़ आ गई, टैक्स पेयर आ गए, बैंक्स आ गई, अदर स्टेक होल्डर, सबके लिए एक इकोसिस्टम है ये। नाउ ये अब क्या काम करके देता है, तो फंक्शन की अगर हम बात करें, function of GST to include the facilitating registration भी इसी के थ्रू होता है, कंप्यूटेशन होता है, रिटर्न फाइल होता है, settlement of IGST, even government matching करती है कि सही आईटीसी लिया है कि नहीं, और गवर्नमेंट को रिपोर्ट्स वगैरह भी जनरेट करके देता है, एमआईएस रिपोर्ट, ठीक है, मैनेजमेंट रिपोर्ट, जिसके थ्रू गवर्नमेंट डिसीजंस लेती है स्ट्रेटेजिकल। उसके बाद हम आगे चलें तो electronic way bill, electronic way bill जो है वो भी एक अलग इसके लिए Website बनाई गई, W W E way bill G S T dot G O V dot in. तो ये पूरे कंट्री वाइड जो है, ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स को ट्रैक करता है, ये भी हमारे कोर्स में है शॉर्ट में। फिर जीएसपी एएसपी क्या होता है, तो बेसिकली समझ लीजिए GSTN has selected certain ITs and ITs and financial technology companies to call GST Suvidha provider GSP. तो फुल फॉर्म क्या हो गया, जीएसटी सुविधा प्रोवाइडर। तो GSP develop application to be used by tax payer for interacting with GSTN। तो जीएसटीएन के साथ आपको इंटरेक्ट करने के लिए एक प्रकार से, अ, इंटरफेस तैयार करता है, एक सॉफ्टवेयर तैयार करते हैं, और उसके लिए ये एएसपी के सपोर्ट भी ले सकते हैं। एएसपी क्या हो गया, एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर। उसके बाद कंपनसेशन सेस क्या चीज़ है। अब देखिए जीएसटी आने के बाद स्टेट गवर्नमेंट को पुराने टैक्सेशन सिस्टम से जो टैक्स कलेक्शन हो रहा था, हो सकता है कि वो टैक्स कलेक्शन उनका गिर जाए, तो कुछ समय तक उनको सपोर्ट देने के लिए ये एक्ट बनाया गया जीएसटी कंपनसेशन सेस, जो कि कुछ डिमेरिट गुड्स पर एक्स्ट्रा टैक्स के रूप में या लग्जरी आइटम के रूप में स्पेसिफाइड लग्जरी आइटम पे लगाया जाता है, और ये एक्स्ट्रा टैक्स कलेक्शन कहीं ना कहीं उन टैक्स, उन स्टेट को सपोर्ट करने के लिए रहता है। ठीक है, यहाँ लिखा है view to provide the compensation to the state.
इसका ऑब्जेक्ट भी दिया हुआ है। नेक्स्ट ट्वेल्थ नंबर पॉइंट है GST tax on goods and services. तो गुड्स पे भी टैक्स है और सर्विसेज भी टैक्स है। हालांकि अभी भी पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट है उस पर नोटिफिकेशन आया नहीं है, तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट पर अभी भी जीएसटी नहीं लग रहा है। Alcoholic liquor for human consumption की अगर हम बात करें तो it's outside the realm of the GST. इस पर अभी भी स्टेट एक्साइज ड्यूटी चार्ज हो रही है, ठीक है, मतलब वैट और सीएसटी लग रहा है। नेक्स्ट है पेट्रोलियम वगैरह की बात करें तो इस पर जीएसटी नहीं लग रहा है। इसमें जिस दिन डेट नोटिफाइड की जाएगी, चार्जिंग सेक्शन में कवर है बट डेट नोटिफाइड काउंसिल कर देगी, उस दिन इस पर भी स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी भी इसमें क्या लग रहा है, सीएसटी वैट ही लग रहा है। टोबैको की बात करें तो एक यूनिक प्रोडक्ट है, तो टोबैको जो है is a within the purview of GST में आ चुका है, that is GST is levied tobacco. However union government, union government has also retained the power to levy excise duty on the tobacco and tobacco product manufactured in India. मतलब finally tobacco is subject to GST as well as central excise duty. तो यहाँ डबल टैक्सेशन हो रहा है एक प्रकार से। Further the real estate sector has kept outside merit. तो रियल एस्टेट सेक्टर में जब बिल्डर बिल्डिंग बनाकर सेल करता है या अगर आप कोई प्रॉपर्टी सेल करते हैं, लैंड सेल करते हैं, इस पर जीएसटी चार्ज नहीं होता। हालांकि इसमें हम आगे ये पढ़ेंगे कि बिल्डर अगर प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के पहले ही सेल शुरू कर देता है तो कहीं ना कहीं वो एक कंस्ट्रक्शन की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, इसलिए वहाँ पर जीएसटी लगता है। अगला जो सेगमेंट है GST, tax subsumed in GST, that is a very important for our exam purpose. कौन से सेंट्रल टैक्स को जीएसटी ने सबज्यूम कर लिया, कौन से स्टेट टैक्स को सबज्यूम कर लिया है, तो ब्रीफ में मैं बता दूं, excise duty, additional excise duty, service tax, excise duty on medicinal and toilet preparation, CVD मतलब contravailing duty, special CVD, central sales tax and central surcharge. ये सेंट्रल गवर्नमेंट के टैक्सेस तो जीएसटी को जीएसटी में डाल दिया गया। और स्टेट गवर्नमेंट के जो वैट था हम जानते ही हैं सर, एंट्री टैक्स था, लग्जरी टैक्स था, एंटरटेनमेंट टैक्स था। हालांकि कुछ लोकल बॉडीज एंटरटेनमेंट टैक्स अभी भी लगा रही है, ये सबको सबज्यूम्ड किया गया। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर विद इन जीएसटी और आउटसाइड जीएसटी का अच्छा एक चार्ट बना हुआ है। अगर मैं अल्कोहलिक लिकर की बात करूँ, सबसे पहला वाला, तो उस केस में power to tax remains with the state, मतलब स्टेट गवर्नमेंट इसमें स्टेट एक्साइज ड्यूटी लगाती है। और फाइव पेट्रोलियम प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो जीएसटी काउंसिल इसमें डिसाइड करेगी एक डेट, उस डेट नोटिफिकेशन जिस दिन आ जाएगा उस दिन ये जीएसटी के दायरे में आ जाएगा। फिलहाल ओल्ड टैक्सेशन सिस्टम पे चल रहा है। इंटरटेनमेंट टैक्स की बात करें तो इसमें लोकल बॉडीज अभी भी टैक्स लगा रही है। टोबैको की बात करें तो इसमें जीएसटी एप्लीकेबल हो गया है, लेकिन अभी भी इसमें सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लग रही है। Come to the next concept which is the benefit of GST. अब इतना डिस्कशन करने के बाद ये एकदम सिंपल पॉइंट हो जाता है हमारे लिए, बेनिफिट ऑफ जीएसटी। तो देखिए बेनिफिट ऑफ जीएसटी में एक एक करके हम पॉइंट बात करें तो creation of unified national market. तो नेशनल मार्केट यूनिफाइड करने का मतलब होता है कि अब स्टेट बाउंड्रीज खत्म हो गई, ठीक है, जो स्टेट चेक पोस्ट रहते वो खत्म हो गए, तो पूरा का पूरा इंडिया एक कॉमन टैक्स इसमें कॉन्सेप्ट में आ गया है। Boost to make in India initiative. अब मेक इन इंडिया इनिशिएटिव क्या चीज़ है? हम वर्ल्ड के बाकी कंट्रीज़ के मैन्युफैक्चरर को ये बोल रहे हैं कि आप इंडिया में आइए और मैन्युफैक्चरिंग कीजिए। तो कहीं ना कहीं वर्ल्ड में ज़्यादा पॉपुलर इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम कौन सा है? जीएसटी। तो अगर आप जीएसटी करेंगे, जीएसटी आप यहाँ पर अप्लाई कर दिए, तो ज़्यादातर कंट्रीज़ को यहाँ कंफर्टेबल रहेगा टैक्स स्ट्रक्चर पे कोपअप होना या फिर कंपेटेबल होना। तो मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को यहाँ पर काफ़ी बेनिफिट मिलेगा दोस्तों। फिर इन्हेंस्ड इन्वेस्टमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट। अब यहाँ पर इन्वेस्टमेंट और एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ेगा इसमें? तो देखिए, the subsuming major central and state GST in GST complete and comprehensive setup of all input tax and goods and services etcetera reduces the cost of locally manufactured goods. तो यहाँ पर इसका कीवर्ड हो गया reduce the cost of locally manufactured goods and services and increase the competitiveness. तो इसका कॉम्पिटिटिवनेस इंडियन गुड्स का बढ़ जाएगा, इंटरनेशनल मार्केट में गुड्स बिकने लगेगा, यहाँ पर प्रोडक्शन बढ़ेगा, तो नेचुरल एम्प्लॉयमेंट और इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। अगले पॉइंट पर अगर हम आते हैं तो सिंप्लीफाइड टैक्स स्ट्रक्चर। तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बहुत ही ज़्यादा इससे फ़ायदा मिला, क्योंकि यहाँ पर अब मल्टीपल, अब अगर मेरे को बहुत सारे टैक्स स्ट्रक्चर को फॉलो करना पड़ेगा तो मेरे लिए कंप्लायंस कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो ये एक यूनिफॉर्म सिस्टम होने के कारण कंप्लायंस की कॉस्ट कम हो गई। फिर नेक्स्ट पॉइंट है certainty, certainty in tax administration. अब टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन में भी सर्टेनिटी आ गई, common system of classification of goods हो गया, तो कोई कंफ्यूजन नहीं बचा अभी। हर गुड्स का प्रॉपर कोडिंग है, सर्विस की प्रॉपर कोडिंग है, अक्रॉस द इंडिया एक रूप से जो है टैक्स स्ट्रक्चर चल रहा है। इजी टैक्स कंप्लायंस, इसमें टैक्स कंप्लायंस भी इजी है क्योंकि ऑनलाइन सिस्टम होने के कारण भी automatic procedure with the greater use of IT infrastructure. तो एक बार सीखने में ज़रूर तकलीफ होती है, बट उसके बाद ये काफ़ी ईजी हो जाता है। Then reduction in the compliance cost, ये मैंने बात कर ली आपसे, बहुत सारे एक्ट के अगर फॉलो करेंगे तो उससे कंप्लायंस कॉस्ट बढ़ जाएगी, आपको रिटर्न्स हर एक्ट का फाइल करना पड़ेगा। Advantage for trade and industry, तो ट्रेड और इंडस्ट्री को क्या एडवांटेज मिला है? सबसे पहले यहाँ लिखा benefit to the agriculture and industry. तो एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री को क्या फ़ायदा मिला है? इससे नेचुरली जब सेटअप शुरू हो गया, जब सेटअप शुरू हो गया तो इससे कॉस्टिंग कम हुई है, सेल बढ़ गई है, ये फ़ायदा मिला है। ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन भी बहुत ही फास्ट हो गया इसमें, स्टेट चेक पोस्ट बाउंड्रीज ख़त्म हो गई है, इससे ट्रेड को और एग्रीकल्चर को बेनिफिट मिला है। Mitigation of ills effect of cascading, कई बार बात कर चुके हैं अपन, तो डबल टैक्सेशन इससे अवॉइड हो रहा है। Benefit to the small traders and entrepreneurs, तो स्मॉल ट्रेडर्स को इसमें क्या बेनिफिट मिल रहा है? कंप्लायंस की कॉस्ट कम हो रही है, कंप्लायंस का टाइम कम हो रहा है, सिंपल सिस्टम है और सीमलेस फ्लो नेशनल मार्केट में हो रहा है। तो स्मॉल ट्रेडर्स को, जैसे कई और ज़्यादा स्मॉल होने पर उनके पास कंपोजिशन स्कीम दी गई है, तो ऐसा कई सारे बेनिफिट्स दिए हुए हैं।
तो GST के बारे में बात करें तो इकोनॉमी को भी बेनिफिट है, एडवांटेज फॉर ट्रेड इंडस्ट्री है, देन सिंप्लीफाइड टैक्स स्ट्रक्चर है एंड टैक्स कंप्लायंस ईजी है इसका। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के आगे बात करते हैं, पैरा 9 में आते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की बात करें तो India has a 3 tier federal structure, 3 tier federal structure comprising of union government, state government and local authority. तो तीन गवर्नमेंट होती है बेसिकली। तो levy of taxes and duties distributed amongst the 3 tier. तो कौन से फील्ड में कौन टैक्स लगाएगा इसको प्रॉपरली कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या कर रखा है, डिवाइड कर रखा है। अगर मैं कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूँ तो कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली 12 प्रियम्बल्स है, 12 शेड्यूल्स हैं और 25 पार्ट्स है जिसमें 448 आर्टिकल्स हैं। ठीक है, एक जनरल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात की गई है। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन वैसे तो बहुत बड़ा है, बट टैक्सेशन से संबंधित कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल की हम बात करें तो एक आर्टिकल है 265 जो क्लियर बोलता है कि अगर किसी भी लेयर ऑफ गवर्नमेंट को, चाहे लोकल अथॉरिटी हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, अगर किसी भी फील्ड पे टैक्स लेने का अधिकार मिल भी गया है तो बिना अथॉरिटी ऑफ लॉ के, या सिंपल वर्ड में बोलूँ कि कानून बनाए बिना उस पर आर्बिट्रेरी कलेक्शन नहीं कर सकते। फिर आर्टिकल 245 जो है वो जो है एक रिलेशनशिप बताता है यूनियन और स्टेट के बीच में कि कौन सा कौन सा एरिया किसका है। उसके बाद अगर थोड़ा हम आगे चलें तो ये हमको पता है कि स्टेट का जो कानून है, जो पार्लियामेंट है सेंट्रल गवर्नमेंट का, और स्टेट लेजिस्लेचर है, वो अपने अपने फील्ड में लॉ बना सकती है। उसी के लिए आर्टिकल 246 जो है बेसिकली ये क्लियर करता है इसके अंदर 7 शेड्यूल कि कौन-कौन से फील्ड में कौन सा लॉ बनाया जाएगा। इसके अंदर लिस्ट बनी है 7th शेड्यूल ऑफ आर्टिकल 246, काफ़ी पूछा जाता है ये। तो आर्टिकल 246 के 7 शेड्यूल में 3 लिस्ट बनी हुई है, लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3 जो दिख रही है आपको। तो लिस्ट 1 जो है it contain the matter in respect of which parliament, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, कभी भी लिखा ना पार्लियामेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, तो central government has exclusive right, exclusive right to make a law. For example income tax, ठीक है, इनकम के एरिया में। फिर स्टेट जो गवर्नमेंट है, स्टेट लिस्ट है लिस्ट 2, जिसमें कि स्टेट गवर्नमेंट का पास एक्सक्लूसिव राइट दिया हुआ है, और कॉन्करेंट लिस्ट जो है इसमें दोनों लॉ बना सकते हैं। ठीक है, तो entries 82 and 91 of list 1 enumerate subject where the central government has power to levy taxes. Entry 45, 63 of list 2 enumerate the power of the state government. ठीक है, उसी तरीके से अगर हम देखें तो income tax is levied by virtue of entry 82, और कस्टम जो है एंट्री 83 के अंतर्गत लिया जाता है। अब लास्ट पैराग्राफ यहाँ पर अगर हम पढ़ें तो कॉन्स्टिट्यूशन 101st अमेंडमेंट एक्ट के बारे में बताया गया, power to levy GST has been conferred by article 246A। तो बेसिकली ये है न्यूली इंट्रोड्यूस्ड आर्टिकल 246A इस अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू लाया गया, जो कि पावर देता है जीएसटी कलेक्ट करने का, किसको, सेंट्रल और स्टेट को मिलकर। Of constitution has introduced by the constitution 101st amendment act 2016। Before discussing the significant provision of this, let us first understand why there arose a need for constitutional amendment. अब ये अगला पैराग्राफ दोस्तों क्या है कि क्या ज़रूरत थी इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को लाने की। बहुत सिंपल अगर एक लाइन में बात करूं मैं तो जो ओल्ड सिस्टम था उस पर कहीं पर भी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट मिलकर टैक्स वसूल करेगी ऐसा कोई प्रोविज़न कॉन्स्टिट्यूशन में था ही नहीं। इसलिए जीएसटी लॉ लाने के पहले कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट लाना ज़रूरी था। इस पैराग्राफ में बेसिकली यहाँ ये दिया हुआ है। देखिए अगर इसका लास्ट पैराग्राफ को आप देखेंगे समझ में आएगा। Introduction of GST require amendment in the constitution so as to enable integration of central excise duty, additional duty of custom, state VAT, central state specific duty etcetera. इनको इंटीग्रेट करने के लिए ये कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज लाना पड़ा। उसके बाद डिटेल दिया हुआ है, आगे बढ़ते हैं। Significant provision of constitution 101st amendment, इसको भी मैं इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखूंगा। तो अब इसमें 101st अमेंडमेंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट आए चेंजेस वो क्या है, तो देखिए यहाँ पर, देखिए अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आर्टिकल 246A। अब आर्टिकल 246A में लिखा हुआ है point one, notwithstanding, notwithstanding anything contain article 246 and 254, जो पहले आर्टिकल था जो कि स्टेट और सेंट्रल को अलग-अलग करता था, क्या वहाँ कुछ भी लिखा हो, क्या लिखा हुआ है, parliament and subject to clause 2, clause 2 मतलब ये जो पढ़ने वाले हैं, the legislature of every state has power to make law, मतलब लॉ बनाने का पावर इस फील्ड में पार्लियामेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी है और स्टेट के पास भी है, विथ रिस्पेक्ट टू गुड्स और सर्विसेज इम्पोज्ड बाय द यूनियन और बाय द स्टेट। और सब सब्जेक्ट टू क्लॉज 2, तो क्लॉज 2 में क्या लिखा हुआ है, लेकिन पार्लियामेंट के पास एक्सक्लूसिव पावर है, किस चीज में, exclusive power to make law with respect to the goods और service tax where the supply of goods और सर्विस और both are take place in the course of inter state trade और कॉमर्स। मतलब कंक्लूड में करूँ तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि इंटर स्टेट सप्लाई हुई तो सेंट्रल स्टेट दोनों को पावर है, हम जानते हैं C G S T S G S T act है दोनों का अलग अलग, और इंटर स्टेट सप्लाई होगी तो वहाँ पर पावर एक्सक्लूसिव पार्लियामेंट को दिया गया है, और हम जानते हैं कि यहाँ पर आईजीएसटी लगता है जो कि किसके पावर में आता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पावर में। हालांकि उस टैक्स का बंटवारा होता है वो एक अलग बात है, ठीक है। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है explanation, the provision of this article shall in respect of goods and service tax referred to in clause 5 of article 279A take effect from the date recommended by council. कब से रिकमेंड, जब काउंसिल रिकमेंड करेगी उस डेट से ये एप्लीकेबल होगा। उसके बाद आर्टिकल 269A में अगर हम आ जाएं तो 269A में लिखा levy and collection of GST on inter state supply के बारे में दिया हुआ है, और हम जानते हैं इंटर स्टेट सप्लाई पे चार्ज क्या होता है, आईजीएसटी चार्ज होता है। तो बेसिकली ये पावर किसको दे दिया इन्होंने, पार्लियामेंट को दे दिया on the recommendation of council. के बाद काफ़ी सारी डेफिनेशंस दी हुई है। डेफिनेशन में गुड्स एंड सर्विस टैक्स की डेफिनेशन है, सर्विस की डेफिनेशन है, स्टेट की डेफिनेशन है, इनकॉर्पोरेटेड अंडर आर्टिकल 366 जो कि हम इसमें पढ़ते हैं। फिर नेक्स्ट यहाँ पर कॉन्सेप्ट में अगर हम आते हैं तो जिसमें देखिए यहाँ पर गुड्स की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जीएसटी काउंसिल, तो जीएसटी काउंसिल ही एक प्रकार से सेंट्रल बॉडी जिसके थ्रू पूरे के पूरे एक्शन लिए जा रहे हैं। तो ये आर्टिकल 279A के अंतर्गत बनाई गई है। Article 279A of the constitution empower the president, इसको एम्पावर किया president to constitute a joint forum of, किसका फोरम बनाना है, सेंट्रल और स्टेट का, क्योंकि मिलकर टैक्स लेना है इनको। Goods and service tax, that is called GST council. The provision relating GST council come into force on twelfth September 2016 and president constitute the GST council on fifteenth September 2016. तो प्रेसिडेंट ने कॉन्स्टिट्यूट कर दिया इसको। The union finance minister, union finance minister is the chairman of the council and minister in charge of finance और टैक्सेशन और एनी अदर मिनिस्टर नॉमिनेटेड बाय, कौन नॉमिनेट करेगा, स्टेट गवर्नमेंट या यूनियन टेरिटरी विद द लेजिस्लेचर। देखिए यहाँ पर ये ध्यान रखिए कि यूनियन टेरिटरी जिसके पास खुद का लेजिस्लेचर है उसको स्टेट ही माना है यहाँ पर एक प्रकार से, are its member. Beside the union minister of the state in charge of revenue और फाइनेंस इज आल्सो द मेंबर। इस तरीके से मेंबर बनती है, बनते हैं। उसके बाद the function of the GST is to make recommendation. तो बेसिकली हमको पता है कि यहाँ पर इनका काम रिकमेंडेशन देना और उस रिकमेंडेशन नेचुरल इस पर दोनों स्टेट और सेंट्रल के वोटिंग के आधार पर डिसाइड होता है, और इस रिकमेंडेशन के बाद ही सेंट्रल गवर्नमेंट एक्शन लेती है। ध्यान रखना, सेंट्रल गवर्नमेंट एक्शन लेती है। It also recommended that the special provision with respect to the special category state, 11 special category state है, उस पर स्पेशल प्रोविजन जो बनेगा वो रिकमेंडेशन के हिसाब से बनेगा, has been recommended for some और ऑल द स्टेट।
तो GST council also recommended the date on which, किस डेट पर पेट्रोलियम प्रोडक्ट पर भी जीएसटी लाया जाएगा वो रिकमेंड करेगी। And every decision of the GST council is taken by majority of not less than 3/4 of the weighted vote of the member present and voting, and voting of the central has a weightage of 1/3 of total vote. तो सेंट्रल गवर्नमेंट को जो वोट है वो 1/3 वेटेज दिया जाएगा और बाकी 2/3 में बाकी लोग आएंगे और उनके वोट पे जब फाइनल डिसीजन होगा वो नॉट लेस देन 3/4, मतलब पचहत्तर परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट एक किसी डिसीजन पे वोट पड़ेगा तभी वो रिकमेंडेशन फाइनल होगी। तो friends, this is the end of, uh, the revision of chapter 1। अब इसको आप थॉरोली पढ़कर की नोट्स को मार्क कीजिए, इससे काफ़ी याद हो जाएगा। इसमें सेक्शन वाइज कोई चक्कर नहीं है, सेक्शन वाइज जो है नेक्स्ट चैप्टर से आएगा। Thank you.